हेलो फ्रेंज, वेल्कम टो माई चैनल धनेसरी क्लासेश, आज का हमारा जो सब देख्थ है इंग्लीश ग्रामर, क्लास फोर्थ का इंग्लीश ग्रामर का भूख है, इसका जो चाप्टर नमबर फ्रस्ट है, कमपोण वोर्ड और इस फॉर्म्स, यह जो पहला जो चाप्टर ह इसके exercise हम यह पर solve कर रहे हैं, इसका पहला question हमारा ही आप पर हो चुका है, लास ताइम जो वीडियो में शेर किया था उसमें question number four, exercise का, वो हमने यह आपर देखाता, आज इस वीडियो में question number two है, और question number 3 है यह दोनों question हम यहाँ पर देखेंगे तो चलिए start करते हैं question number 2 जो है draw a line to match a syllable given in column A and the left with a syllable given in column B column A और column B में जो syllables दिये गए हैं उन्हें हम join करके एक नया word यहाँ पर बनाना है यहाँ पर for example एक दिया है can है column A में और B में है did तो यहाँ पर किस तरह से join किया है can did उसी तरह से हमें यहाँ पर column A के syllable को column B के syllable से match करके हमें यहाँ पर नया word लिखना है ठीक है तो चलिए start करते हैं पहला जो है pad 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 को हमने यहाँ पर कौन से syllable join किया है pad को यहां के पर किया है लॉक पैड लॉक इसका meaning full जो एक words तयार हो जाता है पैड फूल पैड लॉक सोरी पैड लॉक हम यहाँ पर लिखेंगे उसके बाद है अप अप को हमने कौन से यहाँ पर syllable करेंगे यहाँ पर करेंगे से अप से यहाँ पर तयार हो गया देखेंगे यहाँ पर अपसे उसी तरह से यहाँ पर है कीट को हम यहाँ पर जोइन करेंगे टेन की टेन उसके बाद है अन अन को जोइन करेंगे मेड यहाँ पर देखेंगे अन मेड उसके बाद है पंप यू एम पी पंप उसको एक पर जोइन करेंगे अब देखें ने मभी किन किन कृन कैप लेट का ärन मभी पार चैंले我不 हे टैड़ पोल इसके बाद है डर को सिब्सक्राइब है तरगेट हम में कि मॉक है हैं मॉक हैं मॉक है तो उसके बाद है कैप साइज और लास्ट है टीन एच यहाँ पर एच हम यहाँ पर ज्यूइंट करेंगे इस तरह से meaningful words यहाँ पर तयार हो जाते हैं इसके बाद question number two जो है वो है write a compound word for each of the following words follow the examples यहाँ पर एक example दे रहा है book plus case यहाँ पर कौन सा word तयार हो जाता है book case इसी तरह से यह words है में लिए आपर लिखने हैं काफी simple words है class third में भी second में भी यह सह हो चुका है इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा से जल्दी जल्दी ले रही हूं देखे sand plus book box यहाँ पर हो गया sandbox dug plus out dug out उसके बाद next है under plus ground underground high plus way high way best plus board best board life plus time lifetime board plus walk look board walk setup plus case cupcake shake plus board shake board sorry sketch plus board skateboard out plus cast out cast इसी तरह से नया वोड्स यहाँ पर तयार हो जाते हैं तो यहाँ पर आज के इस विड़ी में यहाँ पर देखा exercise जो है first lesson की इसका question number two और question number आप लोग के वीडियो काती हिल्फुल लगेगा वीडियो को लाइक शेर जरूर करना और अगर आप चैनल पे नए है तिसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकोन जरूर प्रेस करना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद